नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। आइए नजर डालते हैं आज की सात बजे की सात बड़ी खबरों पर। संभल में तनाव को देखते हुए सोमवार को इंटरनेट सेवा और स्कूल बंद, कुछ इलाकों में दुकानें बंद, जगह जगह बैरिकेडिंग की गई। शहर में बाहरी लोगों और नेताओं के प्रवेश पर पाबंदी। कुल मिलाकर तनावपूर्ण खामोशी के बीच हालात नियंत्रण में हैं। संभल हिंसा में हुई चार मौत देसी तमंचों से चली गोलियों से हुई थी। मुरादाबाद के कमिश्नर आजने सिंह ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हवाले से ये बात कही। कमिश्नर ने कहा कि संभल में हिंसा में कुल चार मौतें हुई हैं। इन चारों का पोस्टमार्टम हो चुका है। मिली जानकारी के मुताबिक चार में से दो मौत पुलिस की गोली से नहीं हुई है, बल्कि तमंचे से हुई हैं। इस घटना में बड़ी संख्या में लोग घायल हुए हैं। इनमें दो मृतकों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह सामने आया कि उनकी मौत 315 बोर की गोलियों से हुई है। घटना के दौरान एक आरोपी के पास से धारदार हथियार भी बरामद किया गया। पुलिस ने बताया कि छतों पर से महिलाओं द्वारा भी फायरिंग की गई थी। तो वहीं दूसरी तरफ मृतकों के परिजनों ने पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने जानबूझकर घटना को अंजाम दिया। उनका कहना है कि मृतक युवक मस्जिद से दूर थे, बावजूद उसके पुलिस ने उन पर गोली चलाई। संभल जिले में जामा मस्जिद के सर्वे को लेकर बवाल हो गया। इस दौरान हुई पत्थरबाजी की घटना और पुलिस की ओर से किए गए लाठीचार्ज में चार लोगों की मौत हुई। वहीं हंगामे के बाद संभल में बाहरी लोगों के आने पर रोक लगा दी गई है। इसके अलावा इलाके में स्कूल बंद है, दुकानें बंद है। अब पुलिस ने पूरे मामले को लेकर संभल कोतवाली में FIR दर्ज की है। FIR में सपा सांसद जियाउर रहमान और विधायक इकबाल महमूद के बेटे सुहेल इकबाल के खिलाफ साजिश का मुकदमा दर्ज किया गया है। दोनों पर दंगा भड़काने का आरोप लगाया गया है। इसके साथ पच्चीस सौ लोगों पर भी केस दर्ज किया गया है। संभल के एसपी डीएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आरोप लगाया। उन्होंने बताया कि रात में ही हिंसा की प्लानिंग कर ली गई थी। पुलिस टीम पर पत्थरों से हमला किया गया, पिस्टल भी लूट ली गई। अब तक पच्चीस लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। यहां धारा एक लागू की गई है। Uttar Pradesh के संभल जिले में हुई हिंसा की घटना पर samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद Akhilesh Yadav ने सपा सांसद जियाउर रहमान पर हुई FIR पर सवाल उठाए। मामले में संभल पुलिस ने भी जवाब दिया। पुलिस का कहना है कि उन्हें पहले भी भड़काऊ भाषण नहीं देने के लिए नोटिस दिया गया था। Akhilesh Yadav ने कहा, हमारे सांसद जियाउर रहमान संभल में थे ही नहीं, इसके बावजूद उनके खिलाफ FIR दर्ज की गई। ये सरकार द्वारा किया गया दंगा है। कोर्ट द्वारा आदेश पारित किए जाने के तुरंत बाद ही पुलिस और प्रशासन सर्वे के लिए जामा मस्जिद पहुंच गए। तीन नवंबर को पुलिस प्रशासन ने कहा कि अगली सुबह 24 तारीख को दूसरा सर्वे किया जाएगा। पुलिस प्रशासन को यह आदेश किसने दिया? जब लोगों ने सर्वे का कारण जानना चाहा तो सर्कल ऑफिसर ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया। इससे कई लोग घायल हो गए, पांच निर्दोष लोगों की मौत हो गई। संभल का माहौल खराब करने के लिए पुलिस और प्रशासन के लोगों के साथ साथ याचिका दायर करने वाले लोग भी जिम्मेदार हैं। उन्हें निलंबित किया जाना चाहिए और उनके खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए ताकि लोगों को न्याय मिल सके। वहीं हैदराबाद के सांसद और एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने कल Uttar Pradesh के संभल में पुलिस गोलीबारी में तीन युवकों की हत्या के मुद्दे पर चर्चा के लिए लोकसभा में स्थगन प्रस्ताव नोटिस दिया।
Uttar Pradesh के संभल में रविवार को मस्जिद के सर्वे के दौरान हुई हिंसा को लेकर विपक्ष ने भाजपा सरकार को घेरा है। samajwadi party से लेकर बसपा और Congress ने इस मुद्दे पर निष्पक्ष जांच की मांग की है। अब Congress नेता rahul gandhi और priyanka gandhi vadra ने इस मुद्दे को उठाया। दोनों नेताओं ने इस मामले में supreme court से न्याय की अपील की। rahul gandhi ने कहा, संभल Uttar Pradesh में हालिया विवाद पर राज्य सरकार का पक्षपात और जल्दबाजी भरा रवैया बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। हिंसा और फायरिंग में जिन्होंने अपनों को खोया है उनके प्रति मेरी गहरी संवेदनाएं हैं। माहौल बिगाड़ने और मृत्यु की सीधी जिम्मेदार भाजपा है। मैं supreme court से इस मामले में जल्द से जल्द हस्तक्षेप कर न्याय करने का अनुरोध करता हूं। वहीं priyanka gandhi vadra ने कहा, इतने संवेदनशील मामले में बिना दूसरा पक्ष सुने, बिना दोनों पक्षों को विश्वास में लिए प्रशासन ने जिस तरह हड़बड़ी के साथ कार्रवाई की, वो दिखाता है कि सरकार ने खुद माहौल खराब किया। प्रशासन ने जरूरी प्रक्रिया और कर्तव्य का पालन भी जरूरी नहीं समझा। माननीय supreme court को इस मामले का संज्ञान लेकर न्याय करना चाहिए। प्रदेश की जनता से मेरी अपील है कि हर हाल में शांति बनाए रखें। उत्तराखंड सरकार ने आईपीएस अधिकारी दीपम सेठ को राज्य का नया पुलिस महानिदेशक डीजीपी नियुक्त किया है। शासन ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। दीपम सेठ प्रदेश के तेरहवें डीजीपी बने हैं और उन्होंने सोमवार को पुलिस मुख्यालय पहुंचकर डीजीपी का कार्यभार संभाल लिया। दीपम सेठ उन्नीस सौ पचानवे बैच के भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस के अधिकारी हैं। अपनी सुदृढ़ नेतृत्व क्षमता और कानून व्यवस्था के क्षेत्र में बेहतरीन सेवाओं के लिए उन्हें जाना जाता है। वो उत्तराखंड के डीजीपी बनने से पहले विभिन्न अहम पदों पर कार्य कर चुके हैं। उनकी नियुक्ति से प्रदेश में पुलिस प्रशासन को नई दिशा मिलने की उम्मीद की जा रही है। मध्य प्रदेश में चल रही बाबा बागेश्वर की पदयात्रा जहां हर दिन बड़ा रूप लेती जा रही है, वहीं अपार जन समर्थन के बीच अब देश को हिंदू राष्ट्र घोषित करने की मांग भी हो रही है। खुद इस यात्रा के मुखिया पंडित dhirendra shastri इस मांग को उठा रहे हैं तो उनकी इस मांग के समर्थन में भी लोग आ रहे हैं। इस यात्रा के समर्थन में देश के सभी साधु संत आ रहे हैं। इस हिंदू एकता पदयात्रा को भरपूर जन समर्थन मिल रहा है। यही वजह है कि इस पदयात्रा में लोगों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। इस बीच बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित dhirendra krishna shastri की यह पदयात्रा सोमवार को UP पहुंची। पदयात्रा झांसी के देवरी गांव में पहुंची, जहां बुलडोजर से फूल बरसाकर सनातन हिंदू एकता पदयात्रा का स्वागत किया गया। इस सनातन हिंदू एकता पदयात्रा का आज पांचवा दिन है। dhirendra shastri की यह पदयात्रा आज झांसी जिले के मऊरानीपुर तहसील में रहेगी। इनकी पदयात्रा में हजारों की संख्या में लोग नजर आए। dhirendra shastri की यह पदयात्रा तीन दिनों तक Uttar Pradesh में रहने वाली है। UP के मुख्यमंत्री yogi adityanath आज वाराणसी दौरे पर है। CM YOGI VARANASI के उदय प्रताप कॉलेज के स्थापना दिवस कार्यक्रम में शामिल हुए। Uttar Pradesh उपचुनाव में मिली प्रचंड जीत के बाद CM yogi adityanath का ये पहला काशी दौरा है। उदय प्रताप कॉलेज के 115वें स्थापना दिवस समारोह में मुख्यमंत्री yogi adityanath ने शिरकत की और युवाओं से आह्वान किया कि वो नए भारत नए Uttar Pradesh के निर्माण में सहयोग प्रदान करें, क्योंकि युवा ही बदलाव करता है, चाहे आज का हो या कल का। उन्होंने वाराणसी में उदय प्रताप कॉलेज को विश्वविद्यालय बनाए जाने के प्रबंधन से तैयारी करने के लिए भी कहा। उन्होंने अपने भाषण में स्पष्ट कहा कि उदय प्रताप कॉलेज को अब नए रूप में अपने आप को आगे बढ़ाने की जरूरत है। आप प्लान दीजिए, शासन उस पर निर्णय लेगा। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहा कि Uttar Pradesh के कॉलेज का नाम शिक्षा जगत का एक चमकता हुआ सितारा है। शिक्षा के क्षेत्र में उदय प्रताप कॉलेज ने जो कार्य किए हैं, मुझे लगता है कि सिर्फ वाराणसी या पूर्वी Uttar Pradesh या बिहार ही नहीं, बल्कि पूरा देश इस क्षेत्र को अपनी कृतज्ञता जाहिर करता है। हम सबको इस बारे में याद रखना होगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। UP से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल, Uttar Pradesh की धड़कन, Uttar Pradesh Times.